Hello everyone, Thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, cbse द्वारा class 12 के जो पेंडिंग viva थे अब उन्हें कंडक्ट करवाया जा रहा है और उन्हें स्कूलों को 28 जून तक cbse को सबमिट करना है इनके रिजल्ट को। तो दोस्तों, viva से संबंधित बहुत से बच्चों के मन में प्रश्न है कि किस प्रकार से viva लिया जाएगा, क्योंकि ऑनलाइन viva अभी तक हुआ नहीं था, है ना। प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे एग्जामिनर के द्वारा, एक्सटर्नल कैसे प्रश्न पूछेगा, किस प्रकार की तैयारी करें, हिस्ट्री की कैसे तैयारी करें, पॉलिटिकल साइंस की कैसे तैयारी करें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। मैं ये तो नहीं कहूँगा इस वीडियो को देखने के बाद आप 100% viva में नंबर लेकर आएंगे, लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मददगार साबित होगी अच्छे नंबर लाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और इस वीडियो ज़रूर शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ। तो सबसे पहले viva के दौरान क्या करना है दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें अभिवादन के साथ अपना परिचय देना है। यानी जब भी आपका viva कंडक्ट हो, चाहे मॉर्निंग हो, आफ्टरनून के समय हो या इवनिंग के समय हो, तो सबसे पहले दोस्तों अपना जो परिचय देना है अभिवादन के साथ देना है, राइट। उसमें गुड आफ्टरनून हो, गुड मॉर्निंग हो, गुड इवनिंग से सब कहकर अपना परिचय देना है। एक शॉर्ट परिचय अपना दे देना है कि आप जिस क्लास में पढ़ते हैं, है ना, कि जिस स्कूल से हैं, उसका परिचय अपने परिचय के साथ ज़रूर दे, ये आपको ध्यान रखना है। और viva में बैठने से पहले दोस्तों अपने आप को वेल ड्रेसअप कर लेना है। वेल ड्रेसअप का मेरा मतलब यहाँ से है कि आप सही तरीके से, क्योंकि अभी लॉकडाउन है तो ज़्यादातर बच्चे तो बहुत लेट उठते हैं और वैसे ही बैठ जाते हैं, तो आपको प्रॉपर ड्रेसअप होना है सही तरीके से। अगर यदि आप अपने स्कूल की ड्रेस पहन सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। मैं यहाँ पर रिकमेंड करूँगा दोस्तों कि अपने स्कूल के ड्रेस में ही आप viva के सामने बैठें, तो इससे टीचर पर एक अलग प्रकार से प्रभाव पड़ेगा, इंप्रेशन पड़ेगा कि हाँ बच्चा ड्रेसअप है। अगर मान लेते हैं कि अगर स्कूल का ड्रेस नहीं है तो अच्छे ड्रेसअप हो, पैंट शर्ट पहनो, है ना, शर्ट की बटन खुली ना हो, लड़कियां हैं तो वो उनके जो बाल बंधे होने चाहिए। तो ये थोड़ा देखा जाता है viva में ड्रेसअप, जैसे एक प्रॉपर इस, आप भले स्कूल में ना हो लेकिन एग्जामिनर को, एक्सटर्नल को लगना चाहिए कि जो बच्चे के अंदर कुछ बात है और प्रॉपर तरीके से, है ना, लड़कियां जो है दोनों चोटी अपनी बांध बांध लें, है ना, इस तरह से खुले बाल से ना रहे, क्योंकि हम स्कूल में जाते हैं जिस तरह से viva देते हैं ठीक वैसे ही प्रॉपर तरीके से आपको अपने आप को फॉलो करना है। बट अगर कोई लड़का है तो अपने शर्ट की कमीज़ खुली ना रखे, है ना, उसे बंद करके सही से बैठे और प्रॉपर ड्रेसअप और प्रॉपर सीटिंग तरीके से बैठे सामने एक्सटर्नल के, क्योंकि ऑनलाइन viva हो रहा है। अगर हम मान लेते हैं अगर ऑफलाइन viva होता तो जिस तरह से आपको ऑफलाइन viva देना है दोस्तों, ठीक उसी प्रकार से आपको ऑनलाइन में भी बैठना है चेयर पर सही तरीके से। ये सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण बिंदु viva को देने के समय आपके पास होना चाहिए, जिस तरह से हम एक प्रॉपर तरीके से तैयार हो जाए, राइट। तो इससे एक्सटर्नल एग्जामिनर पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे तरीक़ों पर। सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करें तो प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, सर बच्चे बोलते हैं सर हमें कौन-कौन से प्रश्न पूछे जाएंगे जिससे हम अच्छे नंबर आ सकते। देखो दोस्तों, viva में कौन से प्रश्न पूछे जाने वाले हैं, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाने वाले हैं, वो तो उससे एक्सटर्नल को पता है, उससे एग्जामिनर को पता है जो आपको viva ले रहा है, और किसी को भी नहीं पता है कि viva में कौन से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। बट प्रश्न दोस्तों आपके सिलेबस से ही होंगे, इतना ध्यान रखना है। इसलिए अपने सिलेबस पर सही से नज़र डालना, यानी जो, जो भी टॉपिक मिला है आपको viva प्रैक्टिकल के लिए उसे बहुत सही तरीके से पढ़ लें, है ना, और एक नंबर वाले प्रश्न को सही तरीके से तैयार कर लें। चाहे आपका viva पॉलिटिकल साइंस का हो, चाहे हिस्ट्री का हो, चाहे ज्योग्राफी का हो, चाहे इकोनॉमिक्स हो, किसी भी सब्जेक्ट का viva हो दोस्तों, तो अपने सिलेबस को, जो बुक का सिलेबस, जो एनसीईआरटी का सिलेबस दोस्तों, उसे कवर कर लें, क्योंकि उससे बाहर एग्जामिनर जो है आपसे प्रश्न नहीं पूछेगा, राइट, उसी में से प्रश्न पूछेगा। तो सिलेबस को सही से कवर कर लें। इसके बाद एक नंबर वाले जो प्रश्न है दोस्तों उन्हें तैयार कर लें। टॉपिक को सही से पढ़ें, आधी अधूरा ना पढ़ें, यानी जितने भी अभी आप तक आपने पढ़ा है उसको और अच्छे से कवर कर ले, राइट। अभी तक जितना पढ़ाई की है आपने अपने विषय की, उसे अच्छे से तैयार कर लें, यानी उस विषय को, जिस विषय का आपका viva है उस सिलेबस को पूरी तरह से तैयार कर लें, ताकि एग्जामिनर जो है आपके सिलेबस से प्रश्न पूछेगा। कभी-कभी होता है दोस्तों कि एग्जामिनर जो है आउट ऑफ सिलेबस पूछ लेता है प्रश्न, तो इस, इस विषय में आप क्या करेंगे कि क्योंकि संबंधित विषय से रहेगा, लेकिन हो सकता है कभी बाहर से पूछ ले, तो इससे बचने की कोशिश ना करें, सॉरी बोलें और बोले सर अब हम इसको उत्तर नहीं जानते और आगे चलें, है ना, अगले प्रश्न पर। इसके अलावा दोस्तों क्या करना है, सपोर्टिंग बुक के नोट्स को अच्छी तरह से तैयार कर लें, यानी जो भी आपके पास हेल्प बुक है एनसीईआरटी की, उस बुक को सही तरीके से तैयार कर लें, क्योंकि उसमें अच्छे नोट्स हैं और एक नंबर के जो क्वेश्चन वहाँ से आपको ज़रूर तैयार कर लेना चाहिए, और ये आपके viva के लिए अच्छी तरह से तैयारी हो जाएगी, राइट। अब बात करते हैं दोस्तों हमें और क्या करना चाहिए। उसके बाद एक चीज़ जो सब हर बच्चे को ब-, करने से बचना चाहिए वह है जितना हो गलत उत्तर देने से बचें, यानी आपको गलत उत्तर नहीं देना दोस्तों, कुछ भी हो जाए। अगर आपको प्रश्न का उत्तर नहीं आता है या तो अगर, अगर किसी सवाल का सही उत्तर नहीं पता है तो शिष्टाचार पूर्वक अगला प्रश्न पूछने को है। मान लें कि अगर एग्जामिनर ने आपसे कोई ऐसा प्रश्न पूछ लिया, मान लेते हैं कि अगर संविधान का viva है आपका, संविधान निर्माण का viva हिस्ट्री में, तो अगर पूछ ले कि संविधान सभा के निर-, संविधान निर्माता सभा के पहले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, मान लेते हैं आपको स्थायी अध्यक्ष के बारे में पता, अस्थायी अध्यक्ष के बारे में नहीं पता है, तो उससे कहिए सर ये हमें नहीं पता है, अगला प्रश्न पूछिए, राइट, सॉरी बोल दीजिए उनसे, गलत उत्तर ना दे। इससे क्या होता है, एग्जामिनर पर एक तो गलत प्रभाव पड़ेगा और आपके नंबर भी कट जाएंगे, ठीक है। जल्दीबाजी ना करें, अपना टाइम लें फिर उत्तर दें।
वाइवा कभी-कभी क्या होता है ना कि हम जो एग्जामिनर प्रश्न पूछता है और पूछने से पहले हम उत्तर देने लग जाते हैं, तो ऐसा ना करें, पहले प्रश्न को सही प्रकार से सुने और उसको सही से समझे, क्योंकि कई बार हमें प्रश्न आता हुआ भी हम भूल जाते हैं जल्दबाजी में, हेजिटेशन में। तो इतना ज़्यादा बिल्कुल हेजिटेशन ना करें, अपने आप को शांत रखें और सही उत्तर का, सही प्रश्न का सही उत्तर दें। तीसरा हमें क्या करना है दोस्तों, तुक्का ना मारने, यानी तुक्का ना मारे, इससे हमें बचना है। कभी-कभी बहुत से विद्यार्थी होते हैं जो किसी प्रश्न को उत्तर नहीं जानते, फिर भी वो तुक्का मारने का प्रयास करते हैं। तो तुक्का मारने का प्रयास ना करें, राइट, इससे बचें। अगर सही उत्तर नहीं पता है तो उसे शिष्टाचार पूर्वक उसे मना कर दे कि सर हमें उसका उत्तर नहीं आता है। अगर प्रश्न का उत्तर ना आए तो उत्तर गलत भी ना दे। अगर किसी प्रश्न का मान लो आपको उत्तर नहीं आता है तो आपको प्रश्न का उत्तर नहीं, गलत उत्तर नहीं देना है, ये ज़रूर ध्यान रखना दोस्तों, गलत उत्तर नहीं देना है। और एक जो इम्पोर्टेंट बात दोस्तों वो ये है कि आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है, फुल कॉन्फिडेंट होना चाहिए आपको, ऐसा नहीं है, ठीक है, बिल्कुल कॉन्फिडेंस में रहें आप। जितना ज़्यादा कॉन्फिडेंट में रहेंगे आप उतना ज़्यादा आपको सही रहेगा, क्योंकि एग्जामिनर जिस तरह से आप ऑफलाइन एग्ज़ाम वाइवा कंडक्ट होता है आपका, ठीक वैसे ऑनलाइन ही होगा। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। अब मैं थोड़ी सी बातें एग्जाम्पल के बता दूं। मान लो किसी के, किसी बच्चे का जो वाइवा है वो संविधान निर्माण से, राइट, संविधान निर्माण से हिस्ट्री में अगर वाइवा है तो उसे संविधान से संबंधित जो है सभी महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में पढ़ लेना चाहिए। संविधान क्या है सबसे पहले उसे पता होना चाहिए, राइट। संविधान सभा की बैठक कब हुई, पहली बैठक कब हुई, है ना, अंतिम बैठक कब हुई, संविधान सभा के प्रथ-, संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, है ना। इससे इस तरह से क्वेश्चन आपको आना चाहिए। संविधान सभा में कुल कितनी बैठक हुई, है ना, कुल कितने सत्र हुए, इस तरह से प्रश्न आपको पता होने चाहिए। उद्देश्य प्रस्ताव कब पारित किया गया, किसके द्वारा पेश किया गया, संविधान सभा में इसे कब पारित कर दिया गया, राइट। ऐसे संविधान निर्माण समिति आपको प्रश्न होने चाहिए। तो और प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, इसके अलावा संविधान निर्माता सभा के अध्यक्ष कौन थे, है ना, संविधान, भारतीय संविधान के संवैधानिक सलाहकार कौन थे, भारतीय संविधान सभा की जो बैठक हुई थी वो किस कैबिनेट, किस मिशन के तहत की गई थी। तो इस तरह से क्वेश्चन आपको पता होने चाहिए। इसी तरह आपको जिस भी सब्जेक्ट का वाइवा हो, जिस भी विषय का वाइवा हो, उस विषय को आपको सही तरीके से तैयार करना है दोस्तों। और मैं आपको बता दूं कि कोई भी आपको वो प्रश्न नहीं दे देगा जो प्रश्न आपको वाइवा मिलेंगे, क्योंकि एक वो प्रश्न क्या है जो एग्जामिनर ही आपसे पूछेगा उसको ही पता होगा, किसी को नहीं पता है। तो दोस्तों अपने आप को कॉन्फिडेंस करें और अपने सिलेबस को सही तरीके से पढ़ें और उसी से आप अच्छे से नंबर से पास हो सकते हैं। Best of luck for viva. आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, हमें सपोर्ट कीजिए, हमें लाइक कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि आपका एक सपोर्ट, एक लाइक, एक सब्सक्राइब हमें और ज़्यादा मोटिवेट करता है अच्छी तरह से, राइट, ताकि हम इसी तरह से आपकी और मदद करते रहें।
हमारे चैनल Thepoliticalmaster को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और इस वीडियो को दोस्तों अपने दोस्तों और रिश्तेदारों सभी के साथ शेयर कर दें ताकि सभी को अच्छी से नॉलेज मिल जाए। धन्यवाद।